नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है नवीन और आप देख रहे हैं टेक्निकल गौर्णमेंट जोब स्टडी ओफीशल यूटूब चैनल दोस्तों गर आप रेलवे मेट्रों में नोकरी पाना चाते हैं तो आप सभी के लिए बड़ी गुड नियूज है क्योंकि रेलवे मेट्रों में आ चुकी है इस साल 2024 की नई भरती जी हाँ दोस्तों हम बात कर रहे हैं रेलवे मेट्रों भरती 2024 के बारे में जिसका नोटिफिकेशन ओफीशली जारी हो चुका है आविदर शिरू हो चुके हैं और यह जो जौब निकाली गई है रेलवे मेट्रों में यह ओल इंडिया की जौब है सभी मेल और फिमिल के इंडियेट्स हों हैं अपलाइक कर सकते हैं यानि कि लड़कों के साथ साथ लड़कियां भी रेलवे मेट्रों की इस वेकिंसी के लिए eligible हैं apply कर सकती है और इस vacancy के लिए आपकी कोई भी exam नहीं होगी बिलकोल ठीक सुना दोस्तों आपने अगर आप बिना exam के सीधी भरती के माध्यम से railway metro में नोकरी पाना चाते हैं तो इस vacancy के लिए आज ही apply कीजिएगा और यहाँ पर सार्दी की बात की जाए तो 56,100 रुपे पर मत आपको सार्दी मिल रही है तो सार्दी बड़ी ही शांदर आपको यहाँ पर मिल रही है male female सभी के लिए चौब है railway में अगर आप नोकरी पाना चाते हैं तो railway metro में आप सभी के लिए vacancy आ चुकी है आवेदे शुरू हो चुके है तो आज की इस वीडियो को end तक जरू देखिएगा वीडियो का हर एक पार्ट आप सभी के लिए important होने वाला है step by step आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है तो आगे बढ़े उससे पहले वीडियो को like कीजेगा दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेर कीजेगा और आज ही हमारे official YouTube channel technical government job study को subscribe करें क्योंकि जो channel है इंडिया का number one education channel है जहां पर आपको सबसे पहले 100% real job की update दी जाती है अगर आप भी 100% real job की update पहना चाते हैं तो आज ही हमारे YouTube channel को subscribe कीजेगा ये रहा subscribe करने का बटन इसको दवाने के बाद में आपको एक घंटी का bell icon मिलेगा जिसे दवा दीजेगा तभी आपको notification सबसे पहले मिलेगे तो subscribe करके bell icon जरुद बाइएगा और ये आप दिसेते हैं यहाँ पर रोजना आपको नई जॉब की update सबसे पहले दी जाती है दोस्तों यहाँ पर आकरके आप नई विकींस की जानकाई ले सकते हैं और apply भी का सकते हैं apply करने का link भी आपको यहाँ पर provide किया जाता है तो हम चलते हैं सीधा official website पर tips viral buzz, dodex, y, j दोस्तों यह हमारी official website है यहाँ पर आपको सबसे पहले नई जॉब की जानकाई दी जाती है चाहे वो railway की हो, sse की हो, bank की हो, police की हो, army की हो किसी भी सरकरी department की भरती की जानकाई जो है आप हमारी इस official website से ले सकते हैं और apply भी का सकते हैं यहाँ पर आपको नीचे आना है अगर आप दसवी बारवी पास हैं आई टिपलोमा डिगरी पास हैं तो आपके लिए हाँ पर vacances available है चेक आउट कीजिएगा अब हम बात करने जा रहे हैं आज की इस वीडियो में railway metro की नई भरती के बारे में इसका notification आउट हो चुका है इस साल 2024 का तो friends यहाँ पर vacances जो निकाली जा रही है आपके सामने हैं आप दिशते हैं कौन-कौन सी vacances है तो railway metro में जो vacances है साल 2024 के जो की पतना Metro Rail Corporation Limited की तरफ से निकाली गई है यहाँ पर vacances की बात की सा है तो 1 और 2 दो परकार की vacances है principal advisor की है और advisor की है यहाँ पर apply करने का जो process दिया गया है वो सिर्फ online दिया गया है online ही आपको railway metro की vacancy के लिए apply करना होगा और कौन-कौन apply कर सकता है All India के सभी male और female candidates हों है apply कर सकते हैं selection का जो process यहाँ पर रहेगा उसमें सिर्फ आपका interview लिया जाएगा जब भी आप finally joining लेते हैं उससे पहले आपको आपके document जो है submit करने होते हैं ठीके यहाँ पर railway metro के अलावा all भी काफी सारी vacancies है railway की है work from home job है SST की vacancy है post office की भरतिया है आंगनवारी की भरतिया है जिनका link आपको यहाँ पर दिया गया है आप click करके apply का सकते हैं यह रह लेंग ठीके apply कीसेगा वही दोस्तो railway metro की इस भरति के लिए आपको जो salary मिल रही है काफी जबरदस salary मिल रही है 25,000 से 1,60,000 रुपे permanent salary मिल रही है job location पतना metro rail corporation limited की रहने वाली है वही age limit जो है इस भरति के लिए कम से कम 18 साल है maximum 18 साल तक के candidates apply का सकते हैं इसके अलावा ICU में छूट है अगर आप SCST के candidates हैं तो 5 साल की छूट मिलेगी अगर आप OBCC NCL के candidates हैं तो 3 साल का छूट का आपको benefit मिलेगा age में ठीक है वही application fees की बात की जाय तो friends यहाँ पर जो fees है बिल्कुल free है सभी के लिए General, OBCC, SCST, PH सभी जो है फिरी में apply का सकते हैं वही education qualification में bachelor degree अगर आप पास हैं relevant discipline में तो आप apply का सकते हैं eligible हैं अगर दोस्तों आप railway metro की इस vacancy के लिए apply करना चाते हैं तो apply करने से पहले आपके पास सारे documents होने चाहिए तभी आप इस job के लिए apply कीजेगा otherwise आपका जो forum है वो reject हो सकता है अगर आप नहीं चाते हैं आपका forum reject हो या आगे आपको कोई समस्या का सामना करना पड़े तो आपके पास सारे documents होने चाहिए आपको बता दें आपकी फोडोग्राफ चाहिए पास्वोर्ट चाहिए आपका signature आपको scan करके upload करना है वहीं आपका आधार कार चाहिए आपका मूल निवास प्रमार्पतर भी चाहिए यहाँ पर आपका SCST का जो भी कास्ट का certificate है वो यहाँ पर लगेगा आपकी दस्वी की mark sheet से लेकर के बारवी graduate जो भी आपके पास mark sheet है वो सभी आपको यहाँ पर लगानी होगी आपका age proof में आपकी दस्वी की mark sheet याँ फिर आपका bus certificate आप लगा सकते हैं आपका ID का जो भी document से वो लगा सकते हैं और resident में आपका जो भी document से वो आप लगा सकते हैं चाहे वो राशन card हो, बिजली का bill हो याँ फिर आपका आधार card हो यह सभी documents आपके यहाँ पर लगने वाले हैं तो उनकी तयारी कर लीजेगा फिर आप apply कर सकते हैं और आविधन जो हैं आप दिसते हैं 9 जुलाई से start हो चोके हैं जो कि 24 जुलाई तक चलेंगे यहाँ से आप apply कर सकते हैं यहाँ से आप जो है notification को download भी कर सकते हैं तो for example आपको बता देते हैं यह रहा आप दिसते हैं यहाँ पर जो vacancies out की गई है principal advisor की है और advisor की vacancy है कहां से vacancy निकाली गई है पत्ना Metro Rail Corporation Limited की तरफ से निकाली गई है तो railway metro की vacancy है इसका notification आप यहाँ से download कर सकते हैं और apply भी कर सकते हैं तो simply आपको register here पर click करना है अगर आप apply करना चाहते हैं तो और यहाँ पर आपको आपका पुरा नाम देना है mobile number और mobile number पर आपको OTP भेजना है उसको आपको यहाँ पर डालना है फिर आपको यहाँ पर verified करना है फिर आपको password डालना है दोबारा से confirm करना है इसी password को आपको यहाँ पर confirm करना है फिर आपको account create पर आपको click करना है उसके बाद click होने के बाद आपको यहाँ पर sign in पर click करके आपको login करके आपको submit करनी है आपकी सारी information और आपकी documents इस प्रकार आप जो है apply कर सकते हैं बाखी complete जानकरी के लिए दोस्तो आप इस notification को download कर सकते हैं यहाँ पर आपके सामने पूरी हिंच जे भारत